दोस्तों कैसे हैं आप सब। दोस्तों ये है हमारे पास Fireboltt ninja call pro plus. आज की इस video में हम इस smartwatch को इसकी ऐप के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है ये बताएंगे। इससे पहले हम एक video बना चुके हैं जिसमें हम इसकी Unboxing और review कर चुके हैं। अगर आपने अब तक इस वॉच को नहीं ख़रीदा है, ख़रीदने का प्लानिंग कर रहे हैं तो पहले उस video को देख लीजिए, और अगर आप ख़रीद चुके हैं और कनेक्ट करना है तो आप इस video को देखिए। तो दोस्तों चलिए जल्दी से हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। smartwatch को कनेक्ट करने के लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत होगी। उस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर एक क्यूआर कोड मिलता है, इसको स्कैन कर सकते हैं। अगर स्कैन नहीं कर सकते हैं तो प्ले स्टोर पर ये जो नाम आप देख रहे हैं the fit, ये सर्च करिए तो आपको ये वाली ऐप मिलेगी। तो हम पहले ही डाउनलोड कर चुके हैं और इसको हम जो है ऑन कर लेते हैं वॉच को। ये जब तक ऑन हो रही है तो हम ऐप को ओपन कर लेते हैं। ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह का, ये होम है, यहाँ पर आपको एक्टिविटीज़ का सारा रिकॉर्ड मिलेगा और यहाँ से भी आप ऐड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वॉच का आइकन बना हुआ है, इस पर आइए, यहाँ पर ऐड डिवाइस लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको आपकी वॉच जो है मिल जाएगी। फ़िलहाल ये सर्च हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली Fireboltt 128, ये वाली हमारी वॉच है, इस पर हम क्लिक करेंगे और हमारी वॉच जो है कनेक्ट होने लगी है और ये कनेक्ट हो चुकी है। और जब ये कनेक्ट होगी तो आपकी वॉच जो है हल्की सी वाइब्रेट होगी। अब इसको हमें जो है ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है कॉलिंग के लिए। बहुत इजीली कनेक्ट हो जाती है ये वॉच। आप आप देख सकते हैं यहाँ पर पेयर करने का ऑप्शन आ गया है, पेयर पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो रही है। वॉच जो है कनेक्ट हो गई है और यहाँ पर सारे ऑप्शंस दिखाई देने लगे हैं। तो इसको कनेक्ट करना काफ़ी इजी है। यहाँ से आपको वॉच फेसेस देखने को मिलेंगे। वॉच फेसेस को कैसे सेट करना है, अपना फ़ोटो कैसे लगाना है, ये आप जो है review वाले video में जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरह से ये वॉच जो है कनेक्ट होती है। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझसे कमेंट में या Instagram पर मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको video pasand आई हो तो channel को subscribe करें, video को like और share करें।